हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। आज क्रिसमस डे है। सबसे पहले मैं आपको बोलना चाहूँगी, मेरी तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से आप सभी को बहुत सारे शुभकामनाएं। मैरी क्रिसमस डे। आज स्पेशली क्रिसमस के लिए एक मैंने केक का रेसिपी लेकर आई हूँ, जो है प्लम केक। इसमें हम ना ही सूजी, ना ही बटर, ना ही कंडेंस मिल्क, ना ही अंडे कुछ यूज नहीं करेंगे, फिर भी हमारा केक जो है बहुत स्पंजी बनेगा। क्रिसमस आते ही हमारा मन में दो चीज आता है, एक है सेंटा क्लॉज, एक है क्रिसमस वाली प्लम केक, जो बहुत मज़ेदार मज़ेदार बनता है और बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स के साथ बनता है, वो बहुत हेल्दी होता है। चलो चलते हैं, इसका प्रोसेस शुरू करते हैं। प्रोसेस शुरू करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगी, मेरे चैनल पे आप न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए और फ्रेंड पास में जो बेल आइकन है उसको दबाइए, ताकि जब भी मैं नया नया रेसिपी लेकर आऊँगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन जाएगा, आप देख सकते हैं। Let's go start.
Plum cake बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक पल्पी Orange Juice हमने लिया है, उसको हम एक बाउल में निकाल देंगे। मैंने 200 ग्राम लिया है। आप चाहो तो इसमें मार्केट से ना खरीद कर भी आप फ्रेश ऑरेंज से भी आप जूस निकाल के यूज़ कर सकते हो। और इसमें हमने जो सारे ड्राई फ्रूट्स हमने लिया है, ड्राई फ्रूट्स में हमारे काजू है, काजू हमने डाल दिया है और दो दो पीसेस में कट करके हमने आलमंड रखे थे उसको हम डाल देंगे। और इसमें हम जो किशमिश हमने रखे थे किशमिश हम डाल देंगे। और इसमें हमने जो टूटी फ्रूटी हमने सारे कलर का हमने लिया है वो टूटी फ्रूटी हम डाल देंगे। आप ड्राई फ्रूट्स में आप कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे ब्लैक ड्रेस और पिस्ता, कुछ भी आप ले सकते हैं। हम इसको दो, एक दो घंटे के लिए हम ऐसे सोक करने के लिए जूस में सारे ड्राई फ्रूट्स हम छोड़ देंगे। हमारा अभी दो घंटे हो गया है, हम निकाल के देखेंगे हमारा ड्राई फ्रूट्स कैसे बना हुआ है। हम आप देख सकते हैं हमारा ड्राई फ्रूट्स जूस में अच्छे तरह से सूख कर गया है और ड्राई फ्रूट्स सारे फूल गया है। हम फिर अगला प्रोसेस शुरू करेंगे। अगला प्रोसेस के लिए हमने एक साइड पैन हमने गरम करने के लिए हमने रख दिया है। उसमें हम तीन टेबलस्पून हम चीनी डालेंगे कैरामल बनाने के लिए।
चीनी हम मेल्ट होने तक हम लो फ्लेम में ऐसे चलाते रहेंगे। तब तक चलाना है जब तक हमारा चीनी मेल्ट ना हो जाए और इसमें कलर चेंज ना हो जाए। आप देख सकते हैं हमारा चीनी भी मेल्ट होने लग गया है और हम, और एक मिनट, दो मिनट के लिए इसी तरह हम चलाते रहेंगे। हमारा कलर भी, कैरामल का कलर भी हमारा चेंज हो गया है। हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमारा कलर और भी बढ़िया आएगा। मैंने इसमें पानी मिला लिया है और देख सकते हैं हमारा कैरामल बन के तैयार हो गया है। हम अभी इसको एक साइड में हम निकाल देंगे। इस कैरामल को हम ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे और फिर अगला प्रोसेस शुरू करेंगे। अगला प्रोसेस के लिए हमने जो सारे ड्राई फ्रूट्स लिए थे एक और एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे उसको। करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल मैंने दो से तीन टेबलस्पून मैंने लिया है। उसको डाल के अच्छे तरह से हम फेंट लेंगे ताकि हमारा ड्राई फ्रूट जूस और तेल अच्छे तरह से मिल जाए। इसी तरह हम एक दो मिनट के लिए हम इसी तरह मिलाते रहेंगे। हमारा तेल भी उसमें मिल गया है। हम इसमें जो मैदा लिए हैं, हमने मैदा 200 ग्राम हमने लिए हैं, उसको हम डाल के अच्छे तरह से फेंट लेंगे ताकि हमारा ड्राई फ्रूट्स, तेल और मैदा अच्छे तरह से मिल जाए। और इसी टाइम जो कैरामल हमने रखे थे उसको भी थोड़ा थोड़ा करके डाल के उसमें हम अच्छे तरह से हम मिला लेंगे। एक साथ नहीं डालना है। इसका कंसिस्टेंसी अच्छा लाने के लिए हम थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे। डाल के इसी तरह हम मिलाते रहेंगे। तीन चार मिनट के लिए हम इस तरह मिला लेंगे। और इसमें हम इसी टाइम पाउडर शुगर हमने लिए थे उसको हम डाल देंगे। हमने 200 ग्राम मैदा लिए हैं, इसलिए हम तीन चार टेबलस्पून हमने पाउडर शुगर लिए हैं, उसमें मिला लेंगे। हमारा ये जो बैटर है वो थोड़ा थिक हो गया है। हम इसमें थोड़ा सा दूध डाल के अच्छे तरह से हम फेंट लेंगे। दूध हमने डाल दिया है और इसको अच्छे तरह से फेंट लिया है। आप देख सकते हैं हमारा बैटर भी कितना बढ़िया बना हुआ है, कितना क्रीमी बना हुआ है। और हम इसी टाइम थोड़ा सा बेकिंग पाउडर हम डाल देंगे। बेकिंग पाउडर के जगह आप इनो भी आप लास्ट में मिला सकते हैं। और इस तरफ हमने एक केक टिन लिए थे, उसमें बटर पेपर लगा के उसमें तेल हम ग्रीस कर लिया है हर तरफ़। और इसमें हमने जो बैटर बना के रखे थे उसको ऐसे उसमें डाल देंगे। डाल, डालने के बाद उसको अच्छे तरह से हम टैप कर लेंगे। टैप करने के बाद इसमें उसके ऊपर थोड़ा सा जो ड्राई फ्रूट्स हमने रखे थे वो गार्निश कर लेंगे। इसी तरह गार्निश करने के बाद हम इस तरफ़ भी हमने पतीला गरम करने के लिए हमने रख दिया है। पतीला भी हमारा गरम हो गया है। हम अभी पतीला के अंदर हम रख देंगे 40 से 45 मिनट तक, क्योंकि गैस में ज़्यादा टाइम लगता है। हमने रख दिया है पतीला के अंदर और हमारा फिर 40 मिनट के लिए हम वेट करेंगे। 40 मिनट हमारा हो गया है, हम निकाल के देखेंगे हमारा केक बना कि नहीं बना है। अभी हम एक चाकू लेके उसमें लगा के हम देखेंगे हमारा चाकू में लग रहा है तो हमें पता चलेगा तो हमारा केक बना नहीं। आप देख सकते हैं मैंने दो बार चाकू लगा के दिख, दिखा रही हूँ, हमारा चाकू में नहीं लग रहा है। इसका मतलब हमारा केक बनके तैयार हो गया है। हम अभी इसको साइड में ठंडा होने के लिए रख देंगे। हमारा केक भी ठंडा हो गया है, हम अभी इसको निकाल देंगे। एक प्लेट ऊपर रख के उसको नीचे की तरफ़ ऐसे कर देंगे, वो निकल जाएगा हमारा केक। इसी तरह हम टैप कर लेंगे तो हम केक हमने निकाल दिया है और इसके ऊपर से जो बटर पेपर हमने डाले थे उसको हम निकाल देंगे। हमारा बटर पेपर भी हमने निकाल दिया है। आप देख सकते हैं हमारा केक कितना स्पंजी और कितना बढ़िया लग रहा है। मैं आपको एक पीस काट के दिखाती हूँ कैसे हमारा केक बना हुआ है। आप देख सकते हैं हमारा केक में भी ड्राई फ्रूट्स भरा हुआ है और हाथ में भी चिपचिपा नहीं हो रहा है। आप देख सकते हैं हमारा ड्राई फ्रूट्स हमारा भरा हुआ है केक में और हाथ में चिपचिपा नहीं हो रहा है और मस्त भी बना हुआ है। इसी तरह नया नया रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड शेयर करने के लिए मत भूलिए। और पास में जो बेल आइकन है उसको दबाइए ताकि जब भी मैं नया नया रेसिपी लेकर आऊँगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन जाएगा। आप देख सकते हैं। Merry Christmas. Thank you for watching my recipe.